हेलो बडीज, ज्ञान बाबा सीरीज में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं dr hariom gangwar. बच्चों, बाबा का फंडा में आज हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज हम बात करेंगे हार्मोन रिलीजिंग आईयूडीज के बारे में। तो पहले आईयूडीज जान लेते हैं। आईयूडीज को कहते हैं इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस, जैसे कॉपर टी हो गया, कॉपर सेवन हो गया, मल्टी लोड 375 हो गया। अब ये आईयूडीज तीन तरह की होती हैं, एक होती है कॉपर रिलीजिंग, एक होती है हार्मोन रिलीजिंग और एक होती है नॉन मेडिकेटेड। तो अब जो हार्मोन रिलीजिंग आईयूडीज हैं उनको हम लोग याद करेंगे। Hormone releasing IUDs, hormone releasing IUDs. अब कंफ्यूजन इस बात को लेके होता है बेटा कि हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी जैसे कॉपर टी कैसी है, कॉपर सेवन कैसी है, मल्टी लोड 375 कैसी, एल एन जी 20 कैसी है, ये सब हमें याद करना। तो अभी आप सभी जानते हैं आईपीएल के बारे में। तो आईपीएल को मैं थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं और उसको मैं कर रहा हूं एचपीएल। इंडियन प्रीमियर लीग को हिंदुस्तान प्रीमियर लीग में हम बदल रहे हैं, ठीक है। तो निमोनिक मैंने क्या बनाया है, एचपीएल, एचपीएल। तो एच मतलब हिंदुस्तान, हिंदुस्तान, पी मतलब प्रीमियर और एल मतलब लीग, ठीक है, एचपीएल। अब यहां पर जो एच है बेटा, एच क्या बताएगा, हम लोग क्या याद कर रहे हैं, हार्मोन रिलीजिंग आईयूडीज याद कर रहे हैं, ठीक है। पी का मतलब क्या हो जाएगा बेटा, पी मतलब हो जाएगा प्रोजेस्टाजर्ट, प्रोजेस्टासर्ट, ये हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी है। और लीग में एल का मतलब क्या हो जाएगा, एल एन जी ट्वेंटी। ये दो नाम आपको याद करने हैं। अब आपका जो कंफ्यूजन है, जैसे मल्टी लोड 375, अब एचपीएल में कहीं भी एम नहीं आ रहा है, सी नहीं आ रहा है, तो कॉपर सेवन कॉपर टी का काम भी खत्म हो गया। तो एकदम क्लियर हो गया कि प्रोजेस्टाजर्ट और एल एन जी ट्वेंटी दो ही ऐसी आईयूडीज हैं जो हार्मोन रिलीज करती हैं। तो इससे आपका जो neet का एग्जाम है वहां पर अगर ये आईयूडीज पूछी जाएंगी तो बहुत आसानी से एचपीएल से इसको याद कर सकते हैं। कैसा लगा ये फंडा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगली वीडियो में नए फंडे के साथ मिलेंगे। जय हिंद।